Very very good evening to all of you. तो डियर स्टूडेंट, आज हम national income में जिस टॉपिक को कवर करने जा रहे हैं वो टॉपिक आप अपने सामने स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। आज हम डोमेस्टिक टेरिटरी के कॉन्सेप्ट को समझेंगे, क्योंकि थ्योरी में इसका बहुत बड़ा रोल रहता है। जरूरी नहीं कि आपका national income से एक क्वेश्चन आपका न्यूमेरिकल का ही आ जाए। पेपर कई बार सरप्राइज करता है और पहले भी हुआ है ऐसा कि थ्योरी में से ही हमारे पास में क्वेश्चंस आ जाते हैं, पाँच छः पॉइंट दे देते हैं और कहते हैं कि बताइए कि क्या ये हमारे डोमेस्टिक इनकम में इंक्लूड होगा या नहीं होगा। अब डोमेस्टिक इनकम में इंक्लूड होगा या नहीं होगा ये इस चीज़ पे डिपेंड करेगा कि वो जो इनकम है वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी पर अर्न हो रही है या नहीं हो रही है। अब सवाल यहाँ पर फिर ये आ जाता है कि सर डोमेस्टिक टेरिटरी होता क्या है। तो आइए आज की क्लास में हम सबसे पहले डोमेस्टिक टेरिटरी को अच्छे से समझते हैं। देखिएगा, डोमेस्टिक टेरिटरी जिसको हिंदी में हम कहते हैं घरेलू सीमा। बात देश की हो रही है, राष्ट्र की हो रही है, तो भाई देश की सीमा की बात कर रहा हूं मैं, तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम घरेलू सीमा, घरेलू सीमा। तो अब आपके मन में मुझे मालूम है जो एक पिक्चर, जो एक छवि बनी है वो क्या बनी है। अगर मैं डोमेस्टिक टेरिटरी घरेलू सीमा की बात कर रहा हूं तो इस सीमा में आपके माइंड में क्या बन गया, इसके अंदर आपके माइंड में एक इमेज क्रिएट हो गई होगी। क्या इंडिया का एक मैप आ गया होगा। मैं बोल क्या रहा हूं मैं आपको दिखाई देता हूं आप क्या सोच रहे हैं। जैसे ही मैंने घरेलू सीमा कहा वैसे ही आपके माइंड में हमारी जो सीमा है, जो हमारी टेरिटरी है, वो कुछ इस तरीके से जो है आपके मन में ये कुछ बाउंड्री आपके दिमाग में चलने लगी कि हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी तो ये है, हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी जैसा कि आप देख पा रहे हैं कुछ इस तरीके से चीजें आपके माइंड में ये चलने लगी कि बात जैसी डोमेस्टिक टेरिटरी तो सीमा, तो आप इस सीमा के बारे में आप यहां पर सोचने लगे हैं। क्लियर है? अगर बच्चे आप हमारे इस सीमा के बारे में सोच रहे हैं, आपको पता है ना ये हमारी जो है, ये हमारे मैप में जो ये सीमा आप देख पा रहे हो, ये मैप हमारे पास में, इसमें पूरी तरीके से हमारा जो है पॉलिटिकल कंट्रोल है। पॉलिटिकल कंट्रोल मतलब कि कोई भी हमारी मर्जी के बिना इस सीमा के अंदर नहीं दाखिल हो सकता है। क्लियर है? तो ये पूरी तरीके से हमारा पॉलिटिकल कंट्रोल है, ज्योग्राफिक कंट्रोल है इस पे हमारा पूरी तरीके से। ये हमारा जो है राष्ट्र है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो ये जो सीमा आपके मन में जो ये छवि आई, पहले आप इस छवि के बारे में मैं आपको समझाता हूं कि छवि क्या है।
पहले आप इसके बारे में समझ लीजिए, फिर मैं डोमेस्टिक टेरिटरी पर आऊंगा। क्या आप बिल्कुल सही सोच रहे हो कि जो आप डोमेस्टिक टेरिटरी में आप जो प्लान कर रहे हैं वो कुछ इस तरीके से प्लान कर रहे हैं कि ये हमारा क्या है, ये हमारा, हमारी सीमा है। बच्चे अगर आप इस सीमा के बारे में सोच रहे हो जो कि मैंने पिंक कलर से मार्क किया है, तो प्यारे बच्चे इसको हम जो है ना, इसको हम पॉलिटिकल टेरिटरी कहते हैं। इसको हम जो है पॉलिटिकल टेरिटरी कहेंगे, ठीक है। ये हमारा जो है, ये हमारा पॉलिटिकल टेरिटरी होता है। इस बात को आप समझ पाए, क्लियर है? ये हमारा क्या होगा, ये आपकी मैक्रो की क्लास है ना, macro economics की। हाँ जी, अब सामने देखेंगे, अब सामने देखिएगा तो यहां पर हम बात करते हैं कि ये पॉलिटिकल टेरिटरी है। पॉलिटिकल टेरिटरी क्या होता है, जिस पर कि हमारा कंट्रोल पूरी तरीके से है, जो हमारे राष्ट्र की जमीन है, जो हमारे राष्ट्र की भूमि है, जिसमें हमारी मर्जी के बिना कोई दखल नहीं कर सकता, ये पॉलिटिकल टेरिटरी है। लेकिन अगर आप इसी को डोमेस्टिक टेरिटरी समझ रहे थे, इस बाउंड्री को, तो आप गलत सोच रहे थे। प्यारे बच्चे, पॉलिटिकल टेरिटरी एक अलग चीज होती है और आप इस बात का ध्यान रखें कि इकोनॉमिक टेरिटरी एक अलग चीज होती है। बात मैं कर रहा हूं यहां पर किस चीज की, बात चल रही है यहां पर इकोनॉमिक टेरिटरी की। इकोनॉमी जो टेरिटरी है इसी को हम क्या बोलते हैं, इकोनॉमिक टेरिटरी को ही हम डोमेस्टिक टेरिटरी कहते हैं, इसी को हम डोमेस्टिक टेरिटरी कहते हैं। पहले आप धीरे धीरे करके सब कुछ अच्छे समझेंगे, इतनी बेहतरीन तरीके से समझ जाएंगे कि आप खुद कहेंगे कि सर मजा आ गया। देखिएगा तो जो ये बाउंड्री की एक छवि आपके दिमाग में बनी, ये तो एक पॉलिटिकल टेरिटरी है, और मैं बात कर रहा हूं एक डोमेस्टिक टेरिटरी की, मैं बात कर रहा हूं यहां पर इकोनॉमिक टेरिटरी की। इकोनॉमिक टेरिटरी मतलब कि एक ऐसी सीमा की मैं बात कर रहा हूं जहां पर इकोनॉमी जनरेट होती है, जहां पर हम आय जो है वो अर्न करते हैं। तो इकोनॉमिक टेरिटरी में क्या-क्या होगा मैं आपको इस बात को समझा देता हूं। भारत में बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं, मैं इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूं, ठीक है। आ, अगर मैं राष्ट्र के नजरिए से बात करूं, देश की बात करूं मैं, तो ये पूरा का पूरा जो हमारा अखंड भारत है, ये हमारे जो है भूमि है, ये हमारी जो है जो है भारत माता है। ये जो मैं बात कर रहा हूं जिसपे पूरी तरीके से पावर से पॉलिटिकली हमारा पूरा कंट्रोल है, इस चीज को बात कर रहा हूं, ये एक पॉलिटिकल टेरिटरी है। और यहां पर मैं आपको पॉलिटिकल नहीं पढ़ा रहा हूं, यहां पर मैं आपको पढ़ा रहा हूं इकोनॉमी। तो यहां पर मैं बात करूंगा आपसे इकोनॉमी टेरिटरी की। इकोनॉमी मतलब कि मैं अर्निंग से रिलेटेड बात करूंगा यहां पर। तो अब आप पॉलिटिकल टेरिटरी से थोड़ा बाहर निकलिए और इकोनॉमी टेरिटरी पर अब आ जाइए। इकोनॉमिक टेरिटरी क्या होता है, तो मैं आपको यहां पर बताता हूं कि भारत के अंदर ऐसे बहुत सारे क्षेत्र हैं जहां पर हमारी इकोनॉमी एक्टिविटी नहीं होती है।
भारत के अंदर ही ऐसे बहुत सारे क्षेत्र होंगे जिसमें कि हम लोगों की इकोनॉमी एक्टिविटी नहीं होती है। सबसे पहली चीज क्या हो सकती है अगर मैं बात करूं तो सबसे पहली चीज क्या होगी, एम्बेसीज। जैसे कि भारत के अंदर अगर मैं बात करूं, दिल्ली की अगर मैं बात करता हूं तो दिल्ली के अंदर जो है बहुत सारी एम्बेसीज है, यूएस एम्बेसीज है, पाकिस्तान की एम्बेसीज है, यूके एम्बेसीज है, रशिया एम्बेसीज है। आपके मन में सवाल होगा सर ये एम्बेसीज क्या होता है? तो प्यारे बच्चे, एक कंट्री दूसरे कंट्री से कम्युनिकेट कैसे करेगी, मुझे ये बताइए। अगर मान लीजिए कि भारत को यूएसए से, अमेरिका से अगर कम्युनिकेट करना है, जिस भी प्रोजेक्ट पे साइन पीएम करके आते हैं वो प्रोजेक्ट कैसे चल रहा है, या और किसी अदर जो है आ, किसी और बातों पर चर्चा करनी है या किसी और अदर रिलेशंस पे डिस्कशन करना है, तो यहां पर किस तरीके से ये बात होगी अमेरिका से और भारत की बात किस भी कैसी होगी? आप क्या सोच रहे हैं कि प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका और प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ये फोन पे बात करके ही सारा काम हो जाएगा? नहीं, ये काम जो है कागजी तौर पर कैसे होगा? अब आपको क्या लगता है कि जो है बार बार वहां के राष्ट्रपति भारत आएंगे उस चीज को देखने के लिए, या यहाँ के प्राइम मिनिस्टर वहां जाएंगे? बिल्कुल नहीं। अमेरिका में जो भी भारत की तरफ से जो भी बात रखी जाएगी उसके लिए अमेरिका के अंदर ही भारत का एक कार्यालय, एक ऑफिस अमेरिका में ही होगा। क्लियर है? जिससे कि वो डायरेक्टली और जल्दी से कम्युनिकेट कर पाए अमेरिकन गवर्नमेंट के साथ में। तो इसका मतलब है कि हमारी एम्बेसीज है, वो हमारी एम्बेसीज है कहां पर? अमेरिका में। और इसी तरीके से सिर्फ अमेरिका से ही बात नहीं है, दुनिया में जितने भी कंट्री है उन सभी कंट्री में भारत की एम्बेसीज होगी। अगर हमें उस देश की गवर्नमेंट से कम्युनिकेट करना है या फिर कोई भी डॉक्यूमेंट्स फॉर्मेलिटीज को देखना है या फिर नागरिक से संबंधित कोई समस्या है तो वो किस तरीके से कम्युनिकेट होगा? यहाँ की जो गवर्नमेंट है हमारे एम्बेसीज के अंदर उस चीज का डायरेक्शन देगी और वो एम्बेसीज उस जिस, जिस कंट्री से रिलेटेड बात है वो एम्बेसीज उस कंट्री के गवर्नमेंट से कांटेक्ट करेगी और वहां पर वो सारी जो भी फॉर्मेलिटीज है वो पूरी की जाएगी। तो इंडिया की इंडियन एम्बेसीज इंडिया के अंदर नहीं होगी, इंडिया की एम्बेसीज इंडिया को छोड़ के पूरी दुनिया में होगी। इस बात का ध्यान रखिएगा, रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में होगी। इसी प्रकार से आपको यह भी समझना है कि जैसे हमें कम्युनिकेट करना है यूएस से, तो यूएस को भी तो हमसे कम्युनिकेट करना, हमारे गवर्नमेंट से कम्युनिकेट करना होगा। तो यूएस की एम्बेसीज भी कहां होगी? यूएस की एम्बेसीज इंडिया में होगी। और आप बताइए कि सिर्फ क्या यूएस को हमसे कम्युनिकेट करना है या पूरी दुनिया को? तो पूरी दुनिया की एम्बेसीज होगी भारत में। और इसी इसी तरीके से हर कंट्री के पास में, हर कंट्री में रेस्ट ऑफ वर्ल्ड की एम्बेसीज होती है। अमेरिका में रेस्ट ऑफ वर्ल्ड की एम्बेसीज है, अमेरिका को छोड़ करके, भारत में भारत की एम्बेसी को छोड़ के रेस्ट ऑफ वर्ल्ड की एम्बेसीज है। ये हर देश के साथ में ऐसा देखा जाता है। दिल्ली में भी आप आएंगे, दिल्ली के तो आप खैर स्टूडेंट्स भी हैं मैक्सिमम, तो आपको दिल्ली में आपको हर जगह ये यूएस के एम्बेसी है या अमेरिकन एम्बेसी है। लेकिन जो यहां पर फॉर एग्जांपल समझिएगा इस बात को जरा, आप समझने की कोशिश कर लीजिए जरा, एम्बेसीज की मैंने इमेज कहां बनाई थी, हाँ देखिएगा, जैसे कि ये आप देख रहे हैं, ये ये एक एम्बेसी है इंडिया में। अब इसमें जितने भी इकोनॉमी एक्टिविटी होगी, इस बात को जरा समझिए कि इसके अंदर जितने भी इकोनॉमी एक्टिविटी होगी, इसमें एक अच्छा सा था क्या करने के लिए, जूम करने के लिए, वो मुझे फीचर मिल नहीं रहा है, इसमें तो इरेज ही होगा। चलिए कोई बात नहीं, चलिए अभी देख लेते हैं। ये देख रहे हैं आप, यहां पर देखेंगे, अब इस तरफ समझिएगा, ये एक एम्बेसी इंडिया के अंदर है। अब इसमें जितनी भी इकोनॉमी एक्टिविटी होगी ये इंडिया की इकोनॉमी एक्टिविटी नहीं होगी। भारत सरकार इन कर्मचारियों को तनख्वाह नहीं देंगे, ये भारत के लिए काम नहीं कर रहे हैं। ये इकोनॉमी एक्टिविटी जो हो रही है, भले ही हमारी भूमि पर हो रही है, हमारी धरती पर हो रही है, बट आप पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसा सोच रहे हैं, इकोनॉमी पॉइंट ऑफ व्यू सोचिएगा कि ये हमारे इकोनॉमी का हिस्सा नहीं बनेगा, क्योंकि ये काम भी यूएस के लिए हो रहा है और एम्प्लॉय भी यहाँ पर यूएस के ही होंगे। क्लियर है? और जो यूएस के एम्प्लॉय हैं उसको एम्बेसडर बोलते हैं, जो दूत बोलते हैं। क्लियर है? तो यहां पर जो है एम्बेसीज जो है यूएस की रहेगी और सारी तनख्वाह भी इसको अमेरिका से ही मिलेगा, काम भी अमेरिका के लिए करेगा। तो यह हमारी इकोनॉमी एक्टिविटी नहीं है, इसलिए भारत के अंदर होने के बावजूद, भारत में होने के बाद भी ये हमारे जो है ये हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है, ये हमारे इकोनॉमिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है। मेरी इस बात को समझे या नहीं समझे आप, बताइए सर। क्लियर है जी? इस बात को समझ पाए? तो इसी तरीके से भारत में आ, तमाम शेष विश्व की जो है दूतावास है, रेस्ट ऑफ वर्ल्ड की एम्बेसी है, चाहे वो चाइना हो या पाकिस्तान हो। ध्यान रखिएगा, उस जैसे कि अगर अमेरिका की एम्बेसी है तो उसको सुरक्षा देना, सिक्योरिटी देना, ये इंडियन गवर्नमेंट का काम है। हर हाल में हर कीमत पर इनको जो है सिक्योरिटी इंडियन गवर्नमेंट देगी, क्योंकि किसी देश के एम्बेसीज पर किसी तरह के नुकसान पहुंचने का मतलब होता है सीधा सीधा उस देश पर आक्रमण करना। वो युद्ध से नीचे फिर कहीं पर भी बात नहीं बनती है। अगर भारत के एम्बेसीज पाकिस्तान के अंदर है, जरूर है, बिल्कुल है, और उस एम्बेसीज के अंदर किसी प्रकार का कोई भी जो है गतिविधि की गई या किसी प्रकार का कोई आक्रमण किया गया उस एम्बेसीज के ऊपर, कर्मचारियों को जो है अगवा किया गया, कर्मचारियों को किसी प्रकार की क्षति पहुंची, जो भारत के एम्बेसडर है, भारत के ऑफिसर है, ये सीधा सीधा माना जाएगा कि भारत के ऊपर हमला हुआ है और भारत भी फिर उसी प्रकार से इसका जो है प्रतिक्रिया करेगा। इसलिए दो देशों के बीच में कितने भी जो है रिलेशंस खराब हो, बट कोई भी दो देश उसकी एम्बेसीज को बिल्कुल भी नहीं छेड़ता है। ये पहला नियम होता है, ये इंटरनेशनल लॉ है, नहीं तो इसका अंतरराष्ट्रीय कोर्ट के अंदर भी ये बातें जाती हैं तो रेस्ट ऑफ वर्ल्ड उस चीज का विरोध भी करता है और बायकॉट भी करती है उस कंट्री की। तो ये एक नियम है कि दूतावास में रहने वाले दूत का कोई भी कुछ नहीं कर सकता है। और ऐसा शुरू से चलता आ रहा है, राजा महाराजाओं के जमाने में भी जब दो लोगों के बीच में बात होती थी तो अपने दूत को भेजता था, लेकिन उस दूत के साथ में वो कुछ नहीं कर सकते हैं, ये उसका नियम और धर्म हुआ करता था।
तो इसी प्रकार से तमाम देश की जो एम्बेसीज है, वो एम्बेसीज भले ही हमारे भारत की भूमि पर है, चाहे वो कोई सी भी एम्बेसीज हो, चाहे वो पाकिस्तान की एम्बेसीज हो, चाहे वो यूएस की एम्बेसीज हो, वो भले ही हमारे भारत की धरती पर है, लेकिन वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट बिल्कुल भी नहीं होंगे। पहली बात समझे या नहीं समझे बताइए जरा, क्लियर है जी? ये बात क्लियर है आपको? अब मैं बात करता हूं दूसरी। आप चलिए जरा इसको देखिए जरा आप एक बार। हाँ जी, ये ऊपर चलिए इसको भी नीचे करते हैं, इस पे फोकस करते हैं। ये देखो जी, सिर्फ जैसे आप एक एम्बेसीज को ट्रीट कर रहे हो, इसी तरीके से बाहर की कुछ जो है आ, कंपनी, ऐसी कंपनियां जैसे अमेरिका की कोई कंपनी है तो अमेरिका में रजिस्टर्ड होगी, भारत में आकर के वो काम करेगी। तो इसी तरीके से बाहर की कोई कंपनी है, ये ये तो इंडियन कंपनी है, हमारी खुद की, हमारे जो है देसी कंपनी है, इसका रजिस्ट्रेशन भी भारत में हुआ है, ये बाहर काम करेगी, इंडिया में भी काम करेगी। लेकिन अगर बाहर की कोई कंपनी है जैसे माइक्रोसॉफ्ट हो गया, सोनी हो गया, ये कुछ कंपनी बाहरी कंपनी है, इंडिया में काम करती है, तो ये बाहर की कंपनी, बाहर इसका रजिस्ट्रेशन हुआ है, तो ये भी जो भी इस पे इकोनॉमी एक्टिविटी होगा ये भी हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर काउंट नहीं होगा। हाँ, ये हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर काउंट होगा क्योंकि ये हमारी इंडियन कंपनी है। तो भारत के पॉलिटिकल टेरिटरी में ऐसे बहुत सारे क्षेत्र, बहुत सारी जगह पाई जाएंगे आपको जहां पर इकोनॉमी एक्टिविटी पर हमारा कंट्रोल नहीं होता है। अगर रेस्ट ऑफ वर्ल्ड की एम्बेसीज की इकोनॉमिक एक्टिविटी पे हमारा कोई कंट्रोल नहीं है, कोई भी हमारा उससे लेना देना नहीं है, उस जमीन की मैं बात कर रहा हूं, उस क्षेत्र जगह की बात कर रहा हूं मैं। वहां पे जो भले अब आप कहेंगे सर चलिए आप एक मुझसे एक एग्जांपल लेते हैं, और आप मुझसे एक एग्जांपल लेते हैं कि सर ये यूएस का एम्बेसी है, ठीक है, और इस यूएस के एम्बेसीज के अंदर क्या हो रहा है कि एक भारतीय कोई अखबार देता है या चाय पिलाता है, तो उस भारतीय की जो आय है क्या वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं होगा? नहीं जी, कौन कमा रहा है डोमेस्टिक टेरिटरी का इससे कोई लेना देना नहीं है, कहां पे कमाया जा रहा है डोमेस्टिक टेरिटरी का इससे लेना देना है। अगर वो हमारे वो अगर हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है, मतलब कि इकोनॉमिक टेरिटरी का जगह नहीं है, वो क्षेत्र नहीं है, तो भले उस पर कमाने वाला कोई भारतीय ही क्यों नहीं हो, वो हमारे डोमेस्टिक इनकम के अंदर शामिल नहीं होगा, वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं होगा। तो यहां पर ये इस तरीके से रेस्ट ऑफ वर्ल्ड की एम्बेसीज हमारा डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है। और इसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो आपको ये ये मिलेगा।
इसी तरीके से आप फॉरेन की जितनी भी कंपनीज हैं, जैसे कि आपके पास में सोनी हो गया, माइक्रोसॉफ्ट हो गया, ये हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है। और इसी तरीके से अगर कोई हेडक्वार्टर है, कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है, जैसे कि मान लो कि यूएनए हो गया, डब्ल्यू एच ओ हो गया, इस प्रकार से आईएमएफ हो गया, वर्ल्ड बैंक हो गया, ये कुछ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। अगर इस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कोई यहाँ पर, कोई भी यहाँ पर अगर जो है ऑफिस है, कोई कार्यालय है, तो वो भी हमारा जो है इंटरनेशनल आपको जो है जो भी है ऑफिस है उसका जो है कोई भी कार्यालय अगर भारत में है तो वो भी हमारा डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है। तो मैं तीन चीजें गिनवा चुका हूं। एक तो फॉरेन कंपनीज की जो एक्टिविटी हमारे भारत में हो रही है, हमारे पॉलिटिकल टेरिटरी में हो रही है, लेकिन वो फॉरेन कंपनी है, इसलिए हम उसको अपने डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट उस जगह को नहीं मानेंगे। दूसरी बात, रेस्ट ऑफ वर्ल्ड की एम्बेसी जो है भले हमारे पॉलिटिकल टेरिटरी के अंदर है, लेकिन उसको भी हम अपने डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं मानेंगे। और इसी तरीके से कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के कोई ऑफिस है हमारे भारत के अंदर जिस जगह पर है, उसको भी हम अपने डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं मानेंगे। तो भारत के अंदर पॉलिटिकल टेरिटरी के अंदर होते हुए भी कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जो कि डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं होगा। समझे? क्लियर है जी? कोई डाउट बताइए। और बच्चे इसी तरीके से अब आप जैसे कि इसी तरीके से भारत के एम्बेसीज, अब जैसे मान लीजिए यूएस एम्बेसीज है, अगर यूएस एम्बेसीज है भारत के अंदर, ठीक है, तो वो, वो जो डोमेस्टिक टेरिटरी किसका होगा, वो यूएस का होगा। As a economic point of view से वो इकोनॉमिक टेरिटरी यूएस का होगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? मैंने तो ये बात तो साफ साफ कर दी आपको अभी, ये चीज तो मैंने साफ साफ करा, करा अभी आपको। क्या मैंने आपसे ये बात कह दी है कि ये हमारे पास में ये यूएस के एम्बेसीज है और ये हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है, इकोनॉमिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है। तो फिर ये किसकी टेरिटरी है भाई? यूएस की एम्बेसी है तो ये यूएस की टेरिटरी होगी। समझे या नहीं समझे आप? तो यूएस की जो है डोमेस्टिक और इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से जो टेरिटरी है भारत के अंदर भी है। क्लियर है बात, समझे या नहीं समझे? इसी तरीके से भारत के भी एम्बेसीज पूरी दुनिया में है और जहां जहां है वो, वो सारी जगह, चाहे पाकिस्तान में हो, अमेरिका में हो, वो सारा क्षेत्र, वो जगह है जहां पे हमारी एम्बेसीज है, वो पर्टिकुलर स्पेस वो हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगी। जियो की कंपनी जहां जहां पर है रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में, रिलायंस जहां जहां पर है, टाटा स्टील जहां जहां है, वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगी। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? तो डोमेस्टिक टेरिटरी अभी आप जो आपके दिमाग में चल रहा था वो पॉलिटिकल टेरिटरी होता है। क्लियर है ना, समझे? लेकिन डोमेस्टिक टेरिटरी का मतलब होता है इकोनॉमिक से रिलेटेड बात कर रहा हूं मैं, इकोनॉमिक टेरिटरी की मैं बात यहां पर आपसे कर रहा हूं। तो आप इस बात को समझ पाए कि डोमेस्टिक टेरिटरी क्या क्या है और इकोनॉमिक टेरिटरी क्या क्या है। अब बताइए, इस बात को अगर आप समझ पाए तो हम आगे बढ़ सकते हैं। ये हो गया भैया टेढ़ा, चलिए इसको करते फिर सीधा हो गया जी।
करते हैं अब इसको छोटा और आपके सामने लगाते हैं हम दोनों चीजें एक साथ ही। हाँ जी, क्लियर है जी? इस बात को समझ पाए कि क्या डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट है और क्या डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है। तो आइए अब हम पढ़ते हैं इसके बारे में। इन अ कॉमन लैंग्वेज, अब देखिएगा डोमेस्टिक इनकम क्या होता है, इस बात को भी समझ ही लेते हैं साथ के साथ। जब चर्चा शुरू हो चुकी है तो अब बात दूर तक जाएगी। मैं बात कर रहा हूं यहां पर डोमेस्टिक इनकम की, कि डोमेस्टिक इनकम किसे कहते हैं। वो इनकम जो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी में जनरेट हुई है, हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी में इनकम जनरेट हुई है, उस इनकम को हम डोमेस्टिक इनकम कहेंगे। क्लियर है? यहां पर देखिएगा कौन अर्न कर रहा है, क्लियर है ना? क्लियर है? यहां पर जो है हु का कोई लेना देना नहीं है, क्लियर है? यहां पर वेयर का लेना देना है, ठीक है ना? कौन का कोई मतलब नहीं है, कहां आय का जो है सर्जन हो रहा है। मेरी इस बात को समझे ही समझे, भले ही एग्जाम्पल समझाता हूं मैं, समझिएगा। भारत और साउथ अफ्रीका का जो है क्रिकेट मैच होता है और वो जो है आ, भारत के जमीन पर होता है, भारत की डोमेस्टिक टेरिटरी ही है वो, भारत के पॉलिटिकल टेरिटरी भी है, और साउथ अफ्रीकन खिलाड़ी जो है वो टीम जीत जाती है और वो प्राइज ले जाती है, मैन ऑफ द मैच मिलता है उनको, सब कुछ मिलता है। तो वो इनकम तो उनकी होगी ना, वो तो यहाँ से अब फ्लाइट पकड़ेंगे कल और चले जाएंगे अपने देश साउथ अफ्रीका। लेकिन डोमेस्टिक टेरिटरी क्या कहता है, किसने कमाया हमें मतलब नहीं है, हमारी जगह पर हुआ ना तो हमारा डोमेस्टिक इनकम होगा। समझे? क्लियर है जी, मेरी बात समझे? तो डोमेस्टिक इनकम क्या होता है, जो डोमेस्टिक टेरिटरी में जो इनकम जनरेट होती है, भले ही कोई कोई भी कर रहा हो, अगर हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी में इनकम जनरेट हुई है तो वो डोमेस्टिक इनकम हो गई है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? और अगर हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी में वो इनकम जनरेट नहीं हुई है, चाहे किसी ने भी करा हो, तो हमारी डोमेस्टिक इनकम नहीं होती है। मान लीजिए एक डॉक्टर है भारत का, वो अमेरिका जाकर के इलाज कर करके फीस लेकर के वापस भारत आ जाता है, यहीं रहेगा, यहीं खर्च करेगा, भैया हमारे भारतीय की आय है, लेकिन डोमेस्टिक इनकम कहेगा नहीं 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 नहीं, हम आपको शामिल नहीं करेंगे क्योंकि आपकी इनकम हमारे डोमेस्टिक जो है टेरिटरी में जनरेट नहीं हुई है। तो डोमेस्टिक इनकम क्या होता है, बहुत साधारण सी बात है, कौन अर्न कर रहा है इससे कोई लेना देना नहीं है, कहां अर्न हो रहा है इसी से लेना देना है। तो अगर ऐसी इनकम जो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी में जनरेट हो रही है वो हमारी डोमेस्टिक इनकम है। अब मेरा आपसे छोटा सा सवाल है भैया कि एक एम्बेसी है, यूएस एम्बेसी, यहां पर कोई भारतीय जो है वो चाय पिलाता है, या कोई भारतीय जो है वो न्यूज़पेपर देता है, या कोई भारतीय या कोई टाइपिस्ट है, एक भारतीय है यहां पर इसमें, और इसको तनख्वाह ये यूएस से ही आती है, तो बताइए जो इसकी आमदनी हो रही है इस भारतीय की, क्या हमारे डोमेस्टिक इनकम में शामिल होगा? बताएं जरा, कमेंट करके बताएं आप, क्या हमारे डोमेस्टिक इनकम में ये चीजें इंक्लूड होंगी या नहीं होंगी? जल्दी से बताइए जी, तो तेजी से बताइए, जल्दी से बताइए।
यूएस एम्बेसीज जो कि इंडिया में है और वहां पर कोई इंडियन काम कर रहा है और उसको जो इनकम मिल रही है, क्या वो हमारे डोमेस्टिक इनकम में शामिल होगी? नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है। डोमेस्टिक इनकम उसे कहते हैं जो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी पे जनरेट होता है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? कोई डाउट? और इसी तरीके से आ, सिर्फ ये कोई तीन पॉइंट लिए मैंने, एक तो एम्बेसीज लिया है मैंने, एक फॉरेन कंपनीज लिए मैंने, क्लियर है जी, और एक मैंने हेडक्वार्टर्स के ऑफिस लिए हैं। और दूसरी बात आप ये भी समझिएगा कि मान लीजिए कोई कोई प्रोजेक्ट इंडिया, भारत जो है क्या कर रही है कि कोई एक काम कर रही है नेपाल में, इंडिया जो है नेपाल में एक काम कर रही है, ठीक है जी, या फिर भारत जो है बांग्लादेश में कोई काम कर रही है, अंबानी ने कोई फैक्ट्री लगाई है या कोई काम चल रहा है, भूटान में कोई काम चल रहा है अदर कंट्री में, लेकिन वो भारत का ही प्रोजेक्ट है, क्लियर है। तो ये जो प्रोजेक्ट है ये हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट हो जाएगा, भले ही हमारे भारत में नहीं है, क्लियर है जी। इसी तरीके से कोई एयरलाइन है, इंडिया और रूस के बीच में कोई इंडियन एयरलाइन है जो फ्लाइट चलाती है, अगर वो भारत का है तो फिर वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट हो जाएगा। क्लियर है, मेरी बात समझे या नहीं समझे? चलिए अब ये कुछ बातें कह रहा है, इन बातों को समझते हैं और आज की कक्षा में अच्छे से समझ करके आज की क्लास को हम पूरा करेंगे। लीजिए जी, हाँ जी प्यारो, In a common language, the domestic territory of a country is understood to mean the political territory of a nation. But in economics, it refers to the economic territory, which is the much wider concept than the political territory. भैया पॉलिटिकल टेरिटरी तो एक बाउंड्री में ही है ना, बट इकोनॉमिक टेरिटरी जो है बाउंड्री के बाहर भी जा रही है। अमेरिका में अगर कोई एम्बेसी से तो भैया वो भी हमारा डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट आ गया, पाकिस्तान में कोई हमारी एम्बेसी से तो वो भी हमारा डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट हो गया। सचिन, आप कितनी देर हो गई आपको ज्वाइन किए हुए? क्योंकि बड़ी देर से मैं एक ही बात बोला जा रहा हूं। अच्छा, कंपनी वाला सच समझ में नहीं आया, ठीक है। मान लीजिए देखिएगा, टाटा स्टील जो है वो बाहर भी है, विदेशों में भी है, टाटा की, अंबानी की, ये भारत की, इनका रजिस्ट्रेशन भारत में हुआ है इन कंपनियों का, लेकिन ये अपने जो है ऑफिस या अपने जो फैक्ट्रियां बाहर विदेशों में भी डाल के डाला हुआ है। तो वहां पर जो, क्योंकि उस वो एक ऐसी कंपनी काम कर रही है जिसका रजिस्ट्रेशन भारत में हुआ है, तो वो एरिया हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगा। भैया जब हमारे भारत में पेप्सी का जगह है वो उनका जो है डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट है, तो ऐसी हमारी कंपनी जहां पर होगी वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट क्यों नहीं होगा, बताओ। क्लियर है जी? ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई, बताइए।
फॉरेन कंपनीज जहां, हाँ बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि वो हमारे वो जो फॉरेन कंपनीज जो हमारे भारत में है वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं है। अब मुझे मालूम है आप इस बात से अच्छे से सेटिस्फाइड नहीं होंगे, आपके मन में बहुत सारे सवाल होंगे, आपके मन में ऐसे विचार आए होंगे, सर ये तो बड़ी गलत बात है यार, ये क्या बात हुई, बाहरी कंपनी कमा तो हम ही लोग रहे हैं, हमारे देश में रह रहा है पैसा, खर्चा तो हमारे देश में हो रहा है, दे, देश तो हमारा आगे बढ़ रहा है, तो क्यों नहीं आप इनकम में शामिल करोगे? सर ये क्या बात है, डॉक्टर वहां कमा के ला रहा है, भैया उसकी तरक्की हुई, क्यों नहीं शामिल करोगे? बेटा डोमेस्टिक इनकम पे पहले आप समझ लीजिए, इसी चीज को करेक्ट करने के लिए तो national income आया है। फिर मैं बताऊंगा जो आपके मन में सवाल है ना, इसी सवालों को ठीक कर करके फिर national income बनाया जाता है। national income वो एक अलग कंसेप्ट है, और देश में national income की गणना होती है, पहले डोमेस्टिक फिर उसके बाद national income की गणना होती है। तो आप समझिएगा, जो आपके मन में संदेह है उस चीज को हम बिल्कुल ठीक करेंगे और ठीक कर करके फिर उसको हम national income पर लेकर के जाएंगे। हाँ जी, और कोई डाउट तो प्लीज पूछें। चलिए सचिन जी पूछिए, आपको क्या डाउट है?
सर आवाज आ रही है?
हाँ हाँ आ रही है, पूछिए।
सर मेरा क्वेश्चन यही था कंपनी वाले में, जैसे जियो का या कुछ भी रिलायंस का बाहर हम किसी कंट्री में सेटअप करते हैं या तो वो हमारी टेरिटरी थोड़ी है, वो तो उनकी टेरिटरी है ना, मतलब वो दूसरी कंट्री है।
हम्म, हाँ तो आप जो बात कर रहे हैं पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी बात बिल्कुल करेक्ट है, क्लियर है। इसको हम पॉलिटिकल टेरिटरी है, वो हमारी पॉलिटिकल टेरिटरी बिल्कुल भी नहीं है, वो हमारा देश बिल्कुल भी नहीं है, बट इकोनॉमिक टेरिटरी मैं समझा रहा हूं आपको,
अच्छा, तो वो अपन वो हम उससे अर्न कर रहे हैं तो इकोनॉमिक टेरिटरी में वो आएगा
वो वो हमारी इकोनॉमिक टेरिटरी हो गई है, क्लियर है ना?
क्योंकि हम आ रहे हैं।
हम्म, तो मैंने पहले बता दिया था कि पॉलिटिकल टेरिटरी के बार बार माइंड जाएगा तो पॉलिटिकल टेरिटरी से हटा दो, ठीक है, क्योंकि पॉलिटिकल हम इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे इकोनॉमिक टेरिटरी क्या होता है, जहां भी हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी वो सारा हमारी इकोनॉमिक टेरिटरी के अंदर आएगा, हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर आएगा।
ठीक है।
इसी तरीके से भारत के अंदर भी बाहर की कोई फॉरेन कंपनी है तो वो हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी नहीं है, उसी कंट्री की डोमेस्टिक टेरिटरी होगी।
सर जैसे वो हमें टैक्स वैक्स देती है बाहर की कंपनी, जैसे इधर है इन्वेस्टमेंट करती है टैक्स देती है, वो भी हमारी अर्निंग है तो वो भी नहीं लेंगे हम जैसे।
नहीं, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, उस किसी भी उसके पूरे एंटायर इनकम को हम अपने डोमेस्टिक इनकम के अंदर इंक्लूड नहीं करेंगे, जबकि होना चाहिए ना।
हाँ, सर क्योंकि हम गवर्नमेंट तो दे रहे हैं।
हाँ तो इसी चीज में, इसी में ये कुछ चीजें हैं, जो पैसा भारत में आ रहा है उसको कहीं जगह रखा नहीं जा रहा, जो पैसा भारत से जा रहा है उसको रखा जा रहा है। जैसे मैंने साउथ अफ्रीका का उदाहरण लिया, ठीक है ना। इसी चीज में हम करेक्शन करेंगे, क्लियर है, जो आपको आगे पढ़ोगे, अभी मैं बस रफली बता देता हूं। फैक्टर इनकम टू एब्रोड जो बाहर जा रहा है, फैक्टर इनकम फ्रॉम एब्रोड, इसको कर करके net factor income from abroad, और फिर हम यहां से national income पे जाएंगे। तो ये जो आपके मन में डाउट है और जो आप है वो आपको पूरी तरीके से क्लियर होगा आगे चल करके कि इसमें हम करेक्शन कैसे करेंगे।
ठीक है सर, थैंक यू, बस ये डाउट।
ठीक।
क्लियर है जी? तो आगे क्या कहता है, अब बताइए वाइडर कंसेप्ट कौन सा है? पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना वाइडर कंसेप्ट है या इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू सोचना वाइडर कंसेप्ट है? बताएँ, वाइडर कंसेप्ट कौन सा है जी? पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि आप विदेशों में जाकर के भी अपनी टेरिटरी बता रहे हो। क्लियर है जी? हाँ जी, आगे बढ़ते हैं फिर। चलिए आगे बढ़ते हैं जी। अब आगे क्या है, according to the United Nation economic territory, economic territory की डेफिनेशन बेसिकली क्या है, is the, uh, geographical territory administrative by a government within the which the persons, goods and capital circulate freely. एक ऐसी जगह पर जहां पर हमारे गुड्स और कैपिटल सब कुछ फ्रीली जो है सर्कुलेट हो पाए, वो हमारी टेरिटरी का पार्ट होगा। अब आपके कुछ क्वेश्चन है, do we have this freedom of circulation persons, goods and capital in the embassies of the foreign countries located in India? Foreign country की एम्बेसी जो कि भारत के अंदर लोकेटेड है। क्लियर है? तो ये कह रहा है कि क्या ये हमारे, सवाल ये है कि विदेशी, विदेशों की जो है दूतावास भारत में है, फॉरेन कंट्री के एम्बेसीज भारत में है, तो क्या यहां पर आप फ्रीली गुड्स एंड सर्विसेज को आप सर्कुलेट कर पाओगे? बिल्कुल भी नहीं कर पाओगे। क्लियर है जी? क्लियर है ना? तो इसलिए वो हमारा डोमेस्टिक का पार्ट नहीं है। तो कह रहा है कि no should be the answer, कि हमारा डोमेस्टिक का पार्ट नहीं है। Do we have this freedom of the circulation of person, goods and capital in the Indian embassies located abroad? अब सवाल अगला ये पूछ रहा है कि जो अमेरिका के अंदर हमारे एम्बेसीज है, पाकिस्तान हमारे एम्बेसीज है, क्या इसमें हम जो है अपने पर्सन को जो है सर्कुलेट कर सकते हैं, अपने कैपिटल को सर्कुलेट कर सकते हैं? यस, कर सकते हैं, इसलिए वो हमारे इकोनॉमिक टेरिटरी का पार्ट है। मेरी बात समझे ही नहीं समझे? तो यूनाइटेड नेशन ने क्या डेफिनेशन दिया है? वो ये, वो ये डेफिनेशन दिया है कि वो ऐसा एक एरिया जिस पर हम अपने पर्संस को, गुड्स को, कैपिटल को फ्रीली आप मूव कर सकते हो, वो एरिया हमारा इकोनॉमिक टेरिटरी का पार्ट होगा, मींस डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगा। Yes should be the answer. Clear है? That foreign embassies located in India are not a part of the domestic economic territory of India. On the other hand, the Indian embassies located abroad are a part of the domestic income या dom-, या economic territory of India. Thus, while the defining the term of the domestic territory, the focus is not to be on the political boundary of a nation. जब भी मैं आपको इकोनॉमिक टेरिटरी के बारे में पढ़ा रहा हूं तो बच्चे आप पॉलिटिकल के ऊपर मत चले जाइएगा।
लेकिन नियम और कानून से रहना पड़ता है। ये थोड़ी क्या आपका पॉलिटिकल टेरिटरी अगर हो गया तो वहां पर आप पिस्टल निकाले घूमने लग जाएंगे, हैं? अब मैं छत पे से गोली चलाएंगे। मान लीजिए कि पाकिस्तान के एम्बेसी भारत के अंदर है, वो लेके बैठ गए, वो जो करते आए हैं वही करने के लिए बैठ गए, क्लियर है। वो यहाँ पर होली खेल रहे हैं, गुब्बारे मार रहे हैं, ऊपर से बम फेंक रहे हैं, कह रहा भैया हम तो अपने टेरिटरी पर है। ऐसा नहीं है, बहुत बुरी तरीके से सुताई हो जाएगी इस, इस, इस मैटर पे देश, क्योंकि आप किसी के पॉलिटिकल टेरिटरी में हैं तो नियम कानून और जो चीजें होती हैं आपको उसका पालन करना पड़ेगा। समझे नहीं समझे? क्लियर है भाई, बात समझ रहे हो? तो पॉलिटिकल टेरिटरी है जिसमें कि आपको डिसिप्लिन में रहना पड़ता है जिस देश में आप रहते हैं, ये नहीं कि पजामे में से कुर्ते में से बम निकाल रहे हो। हाँ जी, बात समझे नहीं समझे? क्लियर है? देखिए, the focus is to be on the such a geographical or area where a person our goods and वही सेम बात बार बार वही रिपीट कर रहा है। तो आप कह रहा है कि क्या डोमेस्टिक में इंक्लूड करना चाहिए? Ships and aircrafts owned and operated by the normal residents between the two more countries. Ambani ji मान लीजिए, अडानी जी मान लीजिए, टाटा जी मान लीजिए कि किसी दो देशों के बीच में जो है शिप्स चला रहे हैं, लेकिन वो हमारे भारत के हैं, तो वो जो जगह आ जाएगा ना, वो जो क्षेत्र आ जाएगा, वो हमारा डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट हो जाएगा। मेरी बात समझे? वही बात है, वो जियो वाला जो एग्जाम्पल लिया था उस एग्जाम्पल से आप इसको जो है समझने की कोशिश करें। क्लियर है? समझे? क्लियर है लला? कोई डाउट बताइए। Examples of planes operated by the Air India between the Russia and the Japan. दोनों में से कोई भी हमारी कंट्री नहीं है, है ना? है कोई हमारी कंट्री? दोनों में से कोई भी हमारी कंट्री नहीं है, लेकिन कौन ऑपरेट कर रहा है? ऑपरेट कौन कर रहा है? एयर इंडिया। ये तो भैया हमारी कंपनी है, तो वो जो एरिया हो गया वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट हो जाएगा। और फिशिंग वेसल्स और एम्बेसीज, जितने भी एम्बेसीज भारत की जो है एम्बेसी जहां जहां पर है वो हमारा डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट हो जाएगा। क्लियर है? समझ में आया? मान लीजिए भारत ने कोई मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट करा है, ठीक है ना, बांग्लादेश जैसे कि है, बांग्लादेश को आप भारत जो है ना इसको लगाता है, कम लगाता है, हल्के में लगाता है, नहीं है तो कम ही है।
ये है तो कमी, लेकिन जो है कमी के आगे एक शब्द और जोड़ दीजिए। बांग्लादेश जो है, मान लीजिए बांग्लादेश की जो है एक समय ऐसा भी था कि जो है वो एक सबसे पहले सब भारत ही थे, आपको पता ही है। चाहे आप गुजरात की तरफ, आप जो आज आप पाकिस्तान देख रहे हैं, और एक पहले जो पाकिस्तान था, तो पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान, भारत ने अपने दो टुकड़ों को पाकिस्तान के नाम पे दो, मतलब कि जो लोग ज्यादा लड़ झगड़ रहे थे, जो पगला गए थे आजादी के बाद, तो उनको बोला कि चलो तुम ले लो यार, ये दो टुकड़े दिए। और एक जो है आ, पाकिस्तान, जो कि पूर्वी पाकिस्तान हुआ करता था, आ, जो कि आज के देश में इसका नाम बांग्लादेश है। तो उस समय क्या करा इस पश्चिमी पाकिस्तान वालों ने, ये इनका भी कुछ हिसाब किताब समझ में नहीं आता, ये घूम घूम के जा रहे थे और वहां पर मार काट बहुत बुरी तरीके से वहां पर जबरदस्त तरीके से वहां पे मचाया हुआ था इन्होंने। तो उसके वजह से इंदिरा गांधी ने इंटरफेयर करके अपनी जो है आर्मी को जो है वहां पे स्टैब्लिश कर दिया था कुछ समय के लिए। फिर उसको आ, फिर ये जो है इनकी बहुत पिटाई हुई। किसकी पिटाई हुई बहुत? ये जो आ, आज के जो आज के जो पाकिस्तान है, पश्चिमी पाकिस्तान, इसकी बहुत बुरी तरह से पिटाई हुई, इसको मार मार के भगाया और फिर उसको पाकिस्तान से हटा करके उस देश का नाम क्या रख दिया, उस देश का नाम रख दिया, उसको एक अलग देश बना दिया, बांग्लादेश। तो भारत से फिर दो देश निकल गए, एक पाकिस्तान और एक बांग्लादेश। समझे नहीं समझे? कई बार ये मुद्दा बड़ा गरमाया रहता है, वो कहते हैं कश्मीर हमारा है, हम कहते हैं कश्मीर हमारा है। अरे भैया, जब पाकिस्तान हमने दिया है तो हम तय करेंगे ना तुम्हें क्या दिया है क्या नहीं दिया। हम कहते हैं भैया पाकिस्तान दिया हमने, कश्मीर नहीं दी, तुम्हारा कैसे हो गया? समझे नहीं समझे लाला? हाँ जी, तो चलिए, तो वहां पर जो आर्मी जो आ, जो उसका एम्प्लॉयमेंट जो आर्मी लगाया गया था, तो जितने समय तक हमारी आर्मी वहां पर थी वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट था। मैं ही समझाने की कोशिश आपको कर रहा था, क्लियर है ना? और अगली बात अगर मैं आपसे करूं कि वो आर्मी का कॉन्सेप्ट तो आपको समझ में आ गया। इसी तरीके से अमेरिका की भी आर्मी जो है वो आ, आप देखेंगे अफगानिस्तान के अंदर भी जो है वो भी काफी सालों तक जो है वहां पर रही थी। तो वो भी जो है जो भी एक्टिविटी हो रही थी जिस भी क्षेत्र में उसकी आर्मी लगी हुई थी वो क्षेत्र अमेरिका की डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर कंसीडर किया जा रहा था। आपको तो हाल का एक हिस्सा मालूम है अफगानिस्तान का, और अमेरिकन जो है आर्मी का काफी साल तक जो रही, जो कैंप बना के रही, जो जैसे भी रही, वो अमेरिका की डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट वो हुआ करती थी। क्लियर है जी? समझे या नहीं समझे? क्लियर है? उम्मीद है आपको आज की कक्षा अच्छे से समझ में आई होगी और डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर आपको किसी प्रकार का कोई संदेह नहीं रहा होगा, ठीक है ना? तो डोमेस्टिक टेरिटरी में क्या क्या इंक्लूड नहीं करते भैया? एम्बेसीज जो कि अदर कंट्रीज की हैं वो भारत के अंदर उसको हम इंक्लूड नहीं करेंगे। International organisation like UN W H Bharat के अंदर उसको शामिल नहीं करेंगे। क्लियर है ना? तो ये कुछ बातें हैं जिसको आप पढ़ लीजिएगा।
तो ठीक है जी, मिलते हैं फिर अगली कक्षा में, और उम्मीद है आपको डोमेस्टिक टेरिटरी समझ में आया होगा, क्योंकि डोमेस्टिक टेरिटरी अगर आपको समझ में आया है, कुछ सवालों के साथ मैं आज मैं आपको छोड़ रहा हूं कि ऐसा क्यों कर रहे हैं हम, इसी का जवाब दूंगा फिर मैं आपको अगली कक्षा में, जहां पर मैं आपको, अ, एन एफ आई ए के बारे में, पहले मैं आपको, अ, रेजिडेंशियल स्टेटस बताऊंगा कि कौन हमारे रेजिडेंट्स होते हैं, और उसके बाद फिर मैं आपको जो है, अ, factor, net factor income from abroad N F I A के बारे में बात करूंगा, जिसका national income के अंदर जबरदस्त तरीके से इस्तेमाल भी होगा और फॉर्मूला बनाना भी वहां पर आपको बताऊंगा। क्लियर है जी? मिलते हैं फिर अगली कक्षा में। Thank you ji, thank you so much. और आप ध्यान रखिएगा, आपने जिन्होंने भी कैट का कोर्स ले रखा है, गवर्नमेंट जॉब का बैच ले रखा है, वो स्टार्ट होने वाला है एक दो दिन में, उससे पहले मैं आपको एक मैसेज जो है ग्रुप में डलवा दूंगा। ठीक है जी।